साथियों, Bihar Police सिपाही की परीक्षा 1 अक्टूबर को First Shift में जो जो मैथ्स के प्रश्न पूछे गए थे आज मैं उसका सॉल्यूशन कराने वाला हूं। साथियों, बहुत ही आसान प्रश्न पूछा गया था, तो आगे जिनका भी एग्जाम 7 अक्टूबर या फिर 15 अक्टूबर को है तो आप लोग पूरा वीडियो को ध्यान से देखिए, क्योंकि 7 अक्टूबर और 15 अक्टूबर को बिल्कुल इसी पैटर्न पर मैथ्स के प्रश्न पूछे जाएंगे। तो अगर आपको बेसिक मैथ्स भी आता है तो आप लोग एग्जाम में मैथ्स में 10 में 10 भी स्कोर कर सकते हैं। बहुत ही आसान प्रश्न पूछा गया था, तो आइए देखते हैं। तो देखिए, प्रश्न पूछा गया था, सेना का एक जनरल छत्तीस हज़ार पाँच सौ बासठ सैनिकों से एक संपूर्ण वर्ग बनाना चाहता है, व्यवस्था के बाद कुछ सिपाही बचे थे, तो आपको बताना है कितने सैनिक बचे थे। बहुत ही आसान प्रश्न है। देखिए, अगर आपको परफेक्ट स्क्वायर के बारे में मालूम है तो बहुत ही आसान तरीके से आप लोग निकाल सकते हैं। तो जिनको नहीं मालूम है आप लोग क्या कीजिए, तो छत्तीस हज़ार पाँच सौ बासठ का वर्गमूल निकालिए इस तरह से, छत्तीस हज़ार पाँच सौ बासठ, जिस तरह से आप लोगों ने बचपन में पढ़ा था इस तरह से निकालना है। तो देखिए, एक से चल जाएगा एक बार में, तो ये हो गया दो, तीन में गया दो, छः पाँच। अब ये जाएगा कितना बार में, तो ये जाएगा नौ बार में, तो नौ बार में कितना हो जाएगा, तो नौ बार में हो जाएगा ये दो सौ इकसठ, दो सौ इकसठ। तो पाँच में एक गया चार, छः में छः कट्टी, ये भी कट्टी। अब इधर देखिए नौ नौ अठारह और दो एक तीन अड़तीस। अब यहाँ से उतरेगा छः दो, तो नीचे आपका होगा चार सौ बासठ। अब ये एक बार में जाएगा, तो एक बार में तीन सौ इक्यासी, तो देखिए चार सौ बासठ में तीन सौ इक्यासी को माइनस कीजिए, आपका आंसर आ जाएगा दो में एक गया एक, छः में सोलह में आठ गया आठ, यहाँ पे कट्टी देखिए इक्यासी, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। और अगर आपको परफेक्ट स्क्वायर के बारे में मालूम है तो आप लोग ट्रिक से भी निकाल सकते हैं, बहुत ही आसान तरीके से। चलिए दूसरा प्रश्न को देखते हैं। ये एपी का क्वेश्चन है, आप लोगों ने टेंथ क्लास में पढ़ा होगा। यदि अनुक्रम A, A minus B, A minus दो बी, ए माइनस तीन बी डॉट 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 का दसवां पद बीस है और बीसवां पद दस है, तो श्रृंखला का एक्सवां पद क्या है। बहुत ही सिंपल है, आइए इसको सॉल्व करते हैं। अगर आपको आता है तो आप लोग सॉल्व करके नीचे कमेंट बॉक्स में अपना अपना आंसर बता सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे दो इक्वेशन निकलेगा, दसवां पद और बीसवां पद। तो दसवां पद को हम लोग कैसे लिख सकते हैं, ए प्लस नाइन डी। आप लोगों ने टेंथ क्लास में पढ़ा होगा ए प्लस नाइन डी, ये दिया हुआ है बीस, इसको मान लेते हैं इक्वेशन फर्स्ट, ठीक है। और यहाँ पे देखिए बीसवां पद दस है, तो बीसवां पद को कैसे लिख सकते हैं, ए प्लस उन्नीस डी, और ये दिया हुआ है आपका दस, अब इक्वेशन को सॉल्व कीजिए और ए और डी का मान निकाल लीजिए। तो माइनस, यहाँ पे भी माइनस, यहाँ पे भी माइनस, ए से ए कैंसिल हो गया। माइनस उन्नीस में अगर नौ को माइनस करेंगे तो माइनस दस डी आएगा और ये बीस में दस गया दस, तो दस से दस कैंसिल, डी का मान यहाँ पे आ गया माइनस एक। अब हमको क्या करना है, अब हमको ए का मान निकालना है। तो आइए ए का मान निकालते हैं। तो डी का मान जो माइनस वन है, या तो आपको इक्वेशन फर्स्ट में या फिर सेकंड में पुट करना है। तो आइए इक्वेशन फर्स्ट में पुट करके देखते हैं। तो ए प्लस नाइन डी का मान क्या है माइनस वन बराबर क्या है बीस। तो इसको सॉल्व करेंगे तो ए माइनस नौ बराबर बीस। तो यहाँ से ए का मान आपका क्या आ जाएगा, तो ए बराबर आ जाएगा बीस और प्लस नौ उधर जाएगा तो उनतीस, यानी ए का मान उनतीस और डी का मान एक। तो सबसे पहले यहाँ पे लिख लेते हैं हम, ए का मान कितना है उनतीस और डी का मान कितना आया माइनस वन। तो अब बोला गया श्रृंखला का एक्सवां पद, तो ये कैसे होगा, तो जिस तरह से हमने दसवां पद निकाला उसी प्रकार से एक्सवां पद निकलेगा। तो दसवां पद जैसे यहाँ पे ए दस, इसको हमने कैसे लिखा था, तो सबसे पहले ए लिखा, उसके बाद नाइन डी। अब ये नाइन कैसे आया, तो जितना पद बोला जाता है उसमें एक माइनस करते हैं। अगर दसवां पद बोले तो नौ लिखते हैं, ग्यारहवां पद बोलेगा तो दस, बारहवां पद बोलेगा तो ग्यारह, यानी एक कम लिखते हैं। तो एक कम कैसे होता है, दस में एक घटाकर। तो उसी प्रकार हम ए एक्स का भी निकाल लेंगे, तो ए हो जाएगा प्लस, अब देखिए यहाँ पे दस था तो हम एक घटा दिया नौ हो गया। अब यहाँ पे एक्स है तो क्या बताइए एक्स में माइनस वन घटेगा, नहीं घटेगा, तो इस तरह से इसको छोड़ दीजिए इसी तरह से और लास्ट में डी लगा दीजिए। अब इसी का मान निकालना है, तो ए का मान देखिए उनतीस दिया हुआ है, यहाँ पे उनतीस रखेंगे। चलिए x का मान नहीं है, इसको रख देंगे, इसको निकालना है माइनस वन और d का मान क्या है माइनस वन, इसको सॉल्व कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। तो सॉल्व कर देते हैं, देखिए उनतीस हो गया, ये हो गया प्लस, ठीक है। अब माइनस वन से अगर x में गुना करेंगे तो माइनस एक्स होगा, तो यहाँ पे लिख देते हैं माइनस एक्स, ठीक है, माइनस एक्स और माइनस वन माइनस वन हो जाएगा, इस तरह से ये हो जाएगा प्लस वन। तो देखिए उनतीस और एक तीस और ये माइनस एक्स, यानी कि आपका आंसर आ जाएगा डी ऑप्शन तीस माइनस एक्स। तो अगर आपका भी तीस माइनस एक्स आया है तो बिल्कुल आपका सही जवाब है। और साथियों जिसने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है, प्लीज़ आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप सभी सेशन को दिल से एक बार ज़रूर लाइक कर दें। और जितने भी नए अभ्यर्थी चैनल पर पहली बार आए हैं, जिनका एग्ज़ाम सात अक्टूबर या फिर पंद्रह अक्टूबर को है, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रख लें। डेली रात आठ बजे और साढ़े आठ बजे यहाँ पर लाइव चैट के साथ प्रैक्टिस सेट की क्लास दी जाती है। चलिए आगे देखिए, ये द्विघात समीकरण से है।
Six x square minus x minus two बराबर जीरो, तो इसके मूल कितने होंगे? तो देखिए द्विघात समीकरण है तो इसका मूल कितना होगा, दो होगा। अब इसको दो तरह से निकाल सकते हैं, एक तो गुणनखंड विधि से और दूसरा फॉर्मूला से। तो x बराबर फॉर्मूला आप लोगों ने पढ़ा होगा, x बराबर क्या होता है, minus b plus minus under root b square minus four a c और बटे में क्या होता है, दो ए। अब चलिए यहाँ से निकालते हैं। अब ए बी सी क्या है, तो एक्स स्क्वायर के गुणांक को ए कहा जाता है, एक्स के गुणांक को बी और अचर पद को सी बोला जाता है। तो आइए सॉल्व करते हैं। तो माइनस हो गया, बी का मान देखिए यहाँ पे क्या होगा, माइनस एक, माइनस एक plus minus under root b का मान माइनस एक, जब माइनस एक का स्क्वायर करेंगे तो एक होगा, माइनस फोर गुना ए, ए का मान सिक्स और सी का मान माइनस दो और बटे में दो गुना ए तो दो, ए का मान छः यानी बारह। अब आइए इसको सॉल्व करते हैं तो ये हो जाएगा आपका one minus minus plus one और ये प्लस माइनस अंडर रूट, इसको डायरेक्ट सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। तो देखिए छः चौक चौबीस, चौबीस दूनी अड़तालीस और ये माइनस माइनस है तो माइनस अड़तालीस और माइनस यहाँ पे प्लस अड़तालीस हो जाएगा और एक और प्लस अड़तालीस उनचास। आप लोग सॉल्व कर लीजिएगा और बटे में बारह। अब देखिए उनचास का वर्गमूल होता है सात, तो यहाँ पे लिख सकते हैं एक प्लस माइनस सात बटे में यहाँ पे क्या हो गया नीचे बारह। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे क्या कर सकते हैं, सात में एक को एक बार जोड़ना है फिर घटाना है। सात में एक जोड़ेंगे तो आठ बटे बारह आएगा और घटाएंगे तो ये छः बटे बारह। अब इसको सॉल्व कर दीजिए, छः एक बटे दो आ गया आपका एक मूल और दूसरा आएगा चार दो और चार तीन, दो बटे तीन और एक बटे दो। देखिए ए ऑप्शन में दिया गया है दो बटे तीन और एक बटे दो। और दूसरा मेथड आप सभी जानते हैं कि अचर पद और एक्स स्क्वायर के गुना को गुना करेंगे तो ये बारह होगा, बारह होगा और बारह को आपको खंड में तोड़ना है तो चार और तीन। अब चार और तीन से आपको माइनस एक यहाँ पे पुराना है तो माइनस चार और प्लस तीन, इस तरह से सॉल्व कर सकते हैं। आइए आगे देखिए, एक कार क्रमशः दस किलोमीटर प्रति घंटा, बीस किलोमीटर प्रति घंटा, तीस किलोमीटर प्रति घंटा और चालीस किलोमीटर प्रति घंटा की गति से सात किलोमीटर की चार क्रमिक दूरियां तय करती है। तो इस दूरी के दौरान औसत गति क्या है? तो बहुत ही सिंपल है, औसत आप सभी जानते हैं, एवरेज कैसे निकाला जाता है, सभी को जोड़ के और जितना संख्या है डिवाइड करते हैं। तो दस, बीस, तीस, तीस, साठ, साठ, एक सौ बीस और ये चार, एक, दो, तीन, चार, तो चार से डिवाइड कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा तीस किलोमीटर प्रति घंटा। चलिए आगे देखिए, सात सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त का साठ डिग्री कोण में बनने वाले सेक्टर का क्षेत्रफल क्या है? यानी कि त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल निकालना है। तो त्रिज्यखंड का फॉर्मूला क्या होता है, तो टेंथ में आप लोगों ने पढ़ा होगा थीटा बटे तीन सौ साठ गुना पाई आर स्क्वायर. तो थीटा का मान साठ है, नीचे तीन सौ साठ, पाई का मान आप सभी जानते हैं बाईस बटे सात और आर का मान क्या है तो सात गुने सात, दो बार लिखना है, सात से सात कैंसिल हो गया और साठ से तीन सौ साठ छः बार में, फिर छः को दो से तीन बार में, बाईस को दो से ग्यारह बार में, तो ग्यारह गुने सात सतहत्तर बटे तीन सेंटीमीटर स्क्वायर। देखिए बी ऑप्शन में दिया गया है। और साथियों आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि आपने मैथ्स में कितने प्रश्न सही किए आज के इस वीडियो में। आगे देखिए ये यहाँ पूछा गया है, परसेंटेज का सवाल है, यदि ए का अस्सी प्रतिशत बराबर बी का पचास प्रतिशत और बी बराबर ए का एक्स प्रतिशत है तो एक्स का मान यहाँ पे आपको बताना है। तो बहुत ही सिंपल है, तो इसको लिखिए ए का अस्सी प्रतिशत बराबर क्या है, बी का पचास प्रतिशत। अब यहाँ से ए और बी का रेशियो निकालेंगे, परसेंटेज से परसेंटेज कैंसिल हो गया, शून्य से शून्य कैंसिल हो गया, तो ए और बी को जब इधर करेंगे तो बटे में हो जाएगा ए बटे बी बराबर पाँच और, और ये आठ इधर आएगा तो नीचे आठ हो जाएगा, यानी ए का रेशियो पाँच है और बी का क्या है आठ है। चलिए यहाँ पे लिख देते हैं ए का पाँच और बी का आठ, ठीक है, ये मार्कर सही से नहीं चल रहा है, ठीक है, ए का पाँच बी का आठ। अब निकालना है बी बराबर ए का एक्स प्रतिशत, यहाँ पे लिख देते हैं बी बराबर ए का एक्स प्रतिशत, एक्स बटे एक सौ। तो एक्स का मान निकालना है तो बी का मान देखिए कितना है आठ है, बराबर ए का मान पाँच है गुने एक्स बटे एक सौ। पाँच से एक सौ को काटेंगे तो ये जाएगा आपका कितने बार में, तो ये बीस बार में, और यहाँ पे एक डाल दीजिए, कोना कोनी गुना कीजिए तो एक्स बराबर आ जाएगा आपका एक सौ साठ। देखिए सी ऑप्शन में दिया गया है। चलिए आगे देखिए, पिता का उम्र पुत्र के उम्र का चार गुना है। पाँच वर्ष पूर्व पिता का उम्र पुत्र के उम्र का पाँच गुना था, तो पिता का वर्तमान उम्र क्या है। तो मान लेते हैं पुत्र का उम्र क्या है एक्स है और पिता का उम्र क्या है तो चार गुना है तो चार एक्स है। अब बोला गया है पाँच वर्ष पूर्व, तो दोनों में पाँच माइनस कीजिए सबसे पहले, एक्स माइनस पाँच और चार एक्स माइनस पाँच, ठीक है। तो पाँच वर्ष पूर्व बोला जा रहा है कि पिता का जो उम्र है पुत्र के उम्र का पाँच गुना है, तो पुत्र की उम्र में पाँच गुना कर दीजिए। अब यहाँ से आपका एक्स का मान आ जाएगा। चलिए सॉल्व करके देखते हैं। तो पाँच एक्स माइनस पच्चीस बराबर चार एक्स माइनस पाँच, तो ये पाँच एक्स और ये चार एक्स, जब चार एक्स इधर आएगा तो पाँच में चार गया एक्स, सिर्फ एक्स बचेगा, और ये माइनस पाँच और माइनस पच्चीस जब राइट साइड में आएगा तो प्लस बीस, सॉरी प्लस पच्चीस होगा, तो प्लस पच्चीस और माइनस पाँच ये हो जाएगा बीस, यानी एक्स का वैल्यू आपका क्या आ गया बीस आ गया। तो आपका बताना यहाँ पे क्या आपको पिता का वर्तमान उम्र, तो पिता का वर्तमान उम्र क्या था चार एक्स था, तो आंसर आपका एक्स का मान बीस आया है, तो चार गुने बीस यानी कि अस्सी वर्ष, सी ऑप्शन आपका सही जवाब है। चलिए आगे देख लेते हैं। साथियों इसका पीडीएफ टेलीग्राम पर मिल जाएगा, टेलीग्राम का लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। और आज रात आठ बजे की क्लास आपको सभी को देखना है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्नों को कवर करेंगे। बिल्कुल जिस तरह से कल पूछा गया था उसी पैटर्न पर आधारित प्रश्नों को कवर करने वाले हैं। एक वस्तु 10 सेंटीमीटर त्रिज्या के वृत्ताकार पथ में गति करता है, यदि वह वृत्ताकार पथ में दो बार चक्कर लगाता है तो उस वस्तु का विस्थापन क्या है? देखिए कोई भी वस्तु अगर वृत्ताकार पथ में कितने बार भी चक्कर लगाता है तो विस्थापन हमेशा क्या होगा? शून्य होगा। तो इसका डायरेक्ट आंसर याद रखिए, शून्य होगा। चलिए और एक प्रश्न आपको बताते हैं, यहाँ पे नहीं है, चलिए लिख के बता देते हैं। एक प्रश्न इस तरह से था, समीकरण से एक्स स्क्वायर सात एक्स प्लस बारह, यानी कि दो क्वेश्चन पूछे गए थे द्विघात समीकरण से, तो इसका मूल निकालना है। तो मूल बहुत ही आसान है, तो बारह को दो खंड में तोड़िए तो ये चार और तीन, और आपको पुराना है माइनस सात, तो दोनों में माइनस लगा दीजिए तो ये हो जाएगा माइनस चार माइनस तीन। जब मूल निकलेगा तो ये प्लस चार माइनस ये प्लस तीन हो जाएगा। तो इसका जो आंसर था चार और तीन। अगर आपको ये समझ में ना आया हो तो आप लोग फार्मूला से निकाल सकते हैं, एक्स बराबर वही formula minus b plus minus under root b square minus four a c बटे टू ए। तो साथियों ये कुछ मैथ्स के प्रश्न थे जो कि हमने आपको आज सॉल्व कराया। तो आप लोग कमेंट करके बताइए कि आपने इसमें से कितने ऐसे प्रश्न है जिस जिसका आंसर आप लोगों ने बिल्कुल सही सही दिया है। और बिल्कुल बेसिक लेवल का मैथ्स है, इसलिए आप लोग थोड़ा बहुत इधर उधर से फार्मूला याद कर लीजिए। आप मैथ में दस में कम से कम दस नहीं तो नौ या फिर आठ क्वेश्चन आराम से बना सकते हैं, और हिंदी में दस में दस भी बना सकते हैं, बहुत ही सिंपल पूछा गया था। तो चलिए आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद।